नमश्कार आज हम सीखेंगे संधी संधी स्वर और वरनों के आपशी मेल से संधी बढ़ती हैं। इनमें तो विकार उत्व पन होता है। जो महतरा बदलती है उसको फिर हम उस पुर पर संधी कहते हैं। तो सबसे पहले आपकी है दिर्ग संदी, दिर्ग संदी, दिर्ग जो संदी है, इन दोनों का अपसों मिल करके आ बन जाना, और इन दोनों का अपसों मिल करके बड़ी ए बन जाना, इन दोनों का मिल करके अपस में बड़ा उ बन जाना, इन दोनों का मिल करके अपस में बड़ रिशी बन जाना तो ये जो संदी कहलाएगी ये कहलाएगी दिर्ग संदी इसका नाम हो गया दिर्ग संदी अच्छा अब हमें समझना है इसके बाद कि ये बनती कैसे है जैसी ये देखिए हिम हिम पलस आले क्या बना हिम आले तो ए और आ अपस मिल करके आ बना ये ए और आ अपस में कैसे ही जोड सकते है ये आ ही बनेगा तो दिर्ग होगा दिर्ग का मतलब होता है बड़ा बड़ा या बड़ी मातरा जब बनती है तो दिर्ग कहलाती है इ की है देख लो E की महीस है जैसे यह लिखा हूँ महीस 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 यह दिख रहा है महीस यह महीस का मतलब क्या हूँआ इसमें बड़ी E आ गी है जैसे यह सुक्ती है री का उधारन देखना है री का उधारन देख लिए पित्रन हो गया तो यह आपकी डिर्ग संदी होगी अभी यहीं complete अभी अनों दिर्ग संदी को clear कर लिया अब सिखेंगे में गुन संदी कैसे होती है गुन संदी में आपको यह धियान रखना है देखो गुन गनेश में होता है ठीके गुन गनेश जिम ज़ानदह होता है तो इस हिसाब से क्या बना क्या गन पलस ई से तो यह यहाँ ए था पलस में ई था तो इन दोनों के मेल से क्या बना क्या एडी बन गया यही हमाँ समझना है उदारन कोशी देख लेते हैं ए और ए आपस में ए होता है और ए और उ आपस में मिलेगा तो ओ हो जाएगा जिसे देवरन है उपर वाला जो रे होता है वो गुण संदी का उदारन होता है उपर वाला रे जैसे यह देख वरन के उपर वाला रे है यह अगर हम कहें तो एक मात्रा जो होती है वही गुन संदी का उदारन में उपर से एक मात्र लगे या रे उपर वाला रे तो ये गुन संदी के उदारन होते हैं अब हम पढ़ते हैं वर्दी संदी वर्दी संदी की सिद्धी सी पहचान है ए आ के बाद में ए आई मिले तो हो जाएगी है मातरा ठीक है न है यहां तो सिंगल है पर अकसर के सा легко लगेगी तो दो मातरा होगी है इसमें दो मातरा है उपर वर्दी संदी की बास जिदी सी पैचाना उपर दो मातरा होगी जैसे देखो यह हमने बना रखा, सुब पलस में एसी, सुब एसी, सुब एसी बन गया अच्छा, इसके बाद में हम बात करते हैं यन संदी की यन संदी जो है, यन संदी में ये कैसे बनता है, इसका हम ध्यान रखेंगे, इस ये को ये को कैसे बनाते हैं देखो अब हम समझते हैं कि E प्लस A ये हो गया आपका ये और ये देखिए E प्लस A बराबर में ये होता है अपती ये E आगया और ये A आगया दोनों मिल करके इन दोनों का अपस में हो जाएगा ये ये बन जाएगा और यहाँ देखो ये देखो ते आदा हो गया मातरा इदर चलिगी मातरा ये में आगी तो ये ते आदा हो गया तो आते देख उ का उदान लेते हैं ये न संदी का उ पलस में ए बरबर वे होता है तो इस उ पलस में ए तो ये वे हो गया सोए यह वोगया क्योंकि इसमेंसे मात्र निकल गी मात्र निकल गी तो आधा से बन गया और वे इन दोनों का बन गया ठीक है और यह वापिस बस जो यह आपने दिख दिया अब रीकाई को उदान ले लेते हैं पित्र पलस में आग्या है पित्री पलस आग्या क्या हुआ पित्राग्या पित्राग्या बना कैसे है पित्र पित्र पलस रा पलस ग्या पित्र पलस रा पलस ग्या पित्राग्या ये थे उदार न यन संदी के अब समझेंगे मैं आयादी संदी ए, आई, ओ, अउं इनके साथ कोई दूसरा सुवार आता है तो आयादी संदी हो जाते हैं जैसे ने, ने पलस अन, नए अन बना, ठीक है? गई पलस में अक, गायक बना, भौपलस अन, भवन बना, भौपलस में उक, भौपलस में उक, और इसके साथ में ए या आ मिलने से आय बनता है, ओ के साथ में ए मिलने से आउ बनता है, ओ के साथ में उक मिलने से, यनके आउ, ओ के साथ में ए मिलना तो आउ, तो इसके साथ में ये आ, आउ हो गया, आउ के बाद में ये भवौपलस में उ, भवौपलस में उ, भवौपलस संदी के लिए हम ये देखना है कि सत्पलस विचार सदविचार, तत्पलस में तन में, मुक पलस चवी, मुक चवी, उत्पलस शिष्ट उत्पलस चारं उत्चारं शम पलस कर संकर वी पलस सम विसम उत पलस हार उद्धार सत पलस कार सत कार सम पलस योग संयोग वी पलस सनू विश्णू प्रे पलस नेता प्रेनेता तो ये वेंजन संदी के दस नियमों के बारा नियमों के दस बारा नियम है उनके उदारन एक एक ये याद हो जाएगा तो वेंजेन संधि आपा जाएगा विशेक्र संधि के कुछ उदारन पढ़ते हैं पुर पलस इत पुरो हिट नी पलस जन निर्जन नी पलस चल तंह निशचल नी पलस पाप तंह पाप नी पलस रव नीरव यस पलस इच्चा येस इच्छा अते पलस करना अंतेह करना मनह पलस अभिलासा मनह पलस अभिलासा मनह पलस अभिलासा मनो अभिलासा और अंतेह पलस करना अंतेह करना तो ये आपके विसरग संदी के आठ नियम है और ये आपके वेंजन संदी के दस नियम है अगर वीडियो लाइक अच्छा लगा हो अच्छा लाइक करो शेयर करो सब्सक्राइब करो धन्यवाद